तो गाइस आज मैं कैप्चर करने वाला हूँ minecraft के सबसे ज़्यादा raremobs, और ये मॉब्स इतने ज़्यादा रेयर है कि ये एकदम इम्पॉसिबल टू फाइंड है minecraft hardcore के अंदर। लेकिन मैंने इन सारे मॉब्स को कैसे कलेक्ट किया ये जानने के लिए तुम लोगों को वीडियो को देखना पड़ेगा। और हाँ, अगर तुम लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, because मेरा टारगेट है कि मई के एंड से पहले मैं 500 की सब्सक्राइबर सेट कर दूँ, इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मेरी लिस्ट में जितने भी मॉब्स हैं उनको कलेक्ट करने से पहले मैंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करी और मुझे पता लगा कि जो सबसे ज़्यादा फेमस रेयर मॉब है वो है पिंक शीप। तो इसलिए मैं कलेक्ट करने वाला हूँ सबसे पहले पिंक शीप। और वैसे भी वो इस वाले वर्ल्ड में मुझे अभी तक नहीं मिली है, तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा उसको ढूंढना। और हाँ गाइस, पिंक शीप को ढूंढने का मुझे एक बहुत ज़्यादा अच्छा तरीका पता है जिससे मुझे सबसे जल्दी मिल जाएगी पिंक शीप, और वो है इलाइट्रा से उड़ के। या इसके अलावा और कोई तरीका ही नहीं है पिंक शीप को फाइंड करने का, जस्ट एक्सप्लोर करके हम फाइंड कर सकते हैं पिंक शीप को। और हाँ, उसका वैसे चांस है स्पॉन होने का 0.164%, मतलब हर 2000 शीप्स जो स्पॉन होंगे उनमें से बस 3 शीप्स पिंक होंगे। तो मतलब तुम लोग अभी तक समझ गए हो कितनी ज्यादा रेयर है पिंक शीप। तो या चलो जल्दी से ढूंढ लेते हैं।
A few moments later.
तो गाइस अभी पिंक शीप को सर्च करते करते मुझे 45 मिनट्स हो गए और मेरा अभी लिटरली दिमाग खराब हो गया। तो अभी मैं सोच रहा हूँ किसी और मॉब को पकड़ लूँ। और हाँ, मेरे सामने एक जंगल भी दिखाई दे रहा है, तो मैं सोच रहा हूँ ब्राउन पांडा को सबसे पहले कैप्चर कर लेता हूँ। तो गाइस फाइनली मुझे एक जंगल में दो पांडास एक साथ मिल गए हैं, तो अभी मैं कराने वाला हूँ इनकी ब्रीडिंग। तो गाइस ब्राउन पांडा को पाने के दो तरीके हैं, आइदर हम सर्च करके उसको फाइंड कर सकते हैं या फिर हम करा सकते हैं किसी भी रैंडम पांडास की ब्रीडिंग, और उनसे काफी ज्यादा चांसेस होती है कि हमको मिल जाए ब्राउन पांडा। बट इसके भी चांसेस है सिर्फ 2%, मतलब हर 100 बार जब हम ब्रीड कराएंगे तो बस उसमें से 2 बार ही ऐसा होगा कि ब्राउन पांडा ब्रीड हो। बट इतना तो कर ही सकते हैं भाई, we are finding the rare mobs, तो इतना तो चलेगा। ओके गाइस, तो अभी मैंने एक ऐसी जगह बना दी जहां पे मैं इन सारे पांडास की इजीली ब्रीडिंग करा दूंगा और शायद हमें मिल जाए ब्राउन पांडा। तो चलो let's go, सबसे पहले करा देता हूँ सारे पांडास की ब्रीडिंग। तो गाइस अभी मैं करा रहा था सारे पांडास की ब्रीडिंग और जस्ट मैंने सोचा भी नहीं था यहाँ पे क्या होगा। बस 15 मिनट के अंदर ही यहाँ पे आके ब्राउन पांडा, एक सेकंड किधर गया भाई, ए भाई किधर गए? ओके भाई डरा ही दिया था इसने। ओके गाइस ये गया ब्राउन पांडा, और जितना मैंने रेयर समझा था ये शायद उतना रेयर नहीं है, बहुत आसानी से मुझे मिल गया। तो अभी मुझे इसको कैसे भी ले जाना है अपने बेस पे, और उसको मैं ले जाने वाला हूँ नेदर की हेल्प से। तो चलो जल्दी से इसको लेके चलते हैं। ओके फाइनली पांडा चला गया पोर्टल की दूसरी साइड। आजा भाई, बोट के अंदर बैठ ही नहीं रहा यार ये तो। एक सेकंड दूसरा ट्राई करता हूँ, ये रखी बोट। ओके फाइनली पांडा बैठ गया बोट के अंदर, और अब जस्ट मुझे इसको लेके जाना है अप्रोक्स 1000 ब्लॉक दूर। तो I know मुझे बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला है, तो चलो जल्दी से चलता हूँ अपने बेस पे। ओके गाइस, तो फाइनली मैं आ गया हूँ अपने बेस पर, और अब मैं क्या करता हूँ, इस पांडा को थोड़ी देर के लिए बंद कर देता हूँ। मैं सारे raremobs के लिए बनाने वाला हूँ एक म्यूजियम, और जिसमें मैं उनको एकदम सिक्योर तरीके से रख सकूँ। तो गाइस जो मैं म्यूजियम बनाने की बात कर रहा हूँ वो बनाने वाला हूँ मैं यहाँ पे। तो चलो जल्दी से थोड़ी सी जमीन को साफ कर देता हूँ और यहाँ से जितने भी ट्रीज हैं उनको हटा देता हूँ।
तो गाइस देख सकते हो मैंने काफ़ी ज़्यादा ज़मीन साफ कर दी और जो मैं म्यूजियम बनाने वाला था वो मैं अंडरग्राउंड बनाने वाला था ज़मीन के, बट जो जगह मैंने साफ करी है उसके नीचे एक गुफा है, तो मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगा वो म्यूजियम बनाना, इसलिए हम कोई और जगह ढूंढ लेंगे। और जब तक लिए मैं ढूंढ लेता हूँ अपना सेकंड मॉब जो मुझे पकड़ना है, और वो होने वाला है अल्ट्रा प्रो मैक्स डिफिकल्ट, क्योंकि मैं पकड़ने वाला हूँ अभी एक baby zombie villager riding on a chicken. तो जो मैं मॉब पकड़ने वाला हूँ अभी उसके लिए मुझे एक अलग से फार्म बनाना पड़ेगा। तो जो मेरा क्रीपर फार्म है ना वैसे ही सेम मुझे एक और फार्म बनाना पड़ेगा, जस्ट उसमें ग्लास नहीं होंगे, तो जिससे वो बन जाएगा एक मॉब फार्म जिसमें सारे मॉब्स आएंगे। तो अल्टीमेटली शायद वो चिकन मॉब भी आ जाए। तो चलो जल्दी से वो फार्म भी बना लेता हूँ। तो बस फाइनली 2-3 घंटे की मेहनत के बाद मैंने बना लिया अपना एक जायंट मॉब फार्म, और इससे मुझे मिल जाना चाहिए क्योंकि इसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी है। और तुम लोग सोच रहे होगे भाई मैं इतने रेयर मॉब को कैसे कलेक्ट करूंगा, जो मैंने फार्म बनाया उस पर कहीं ना कहीं कभी ना कभी तो वो चिकन ज़ॉम्बी विलेजर स्पॉन होगा। तो देखो मैंने कुछ ऐसा बना रखा है जिससे जब भी कोई चिकन आए वो पानी में फ्लोट होते हुए डायरेक्ट मेरे पास आ जाएगी, जहाँ पे मैं कर रहा हूँ AFK। तो बस मैंने AFK start कर दिया था और मैं देख रहा था यहाँ पे जितने भी चिकन और ज़ॉम्बी आ रहे हैं वो अलग होके आ रहे हैं, मतलब जितने भी बेबी ज़ॉम्बी है उनको चिकन के ऊपर होना चाहिए, बट वो चिकन के ऊपर नहीं है, I don't know why. इसलिए मैंने रिप्लेस चेक किया और वहां मुझे पता चला कि जहां मैंने ये पानी लगाया उससे डिसमेंटल हो जाते हैं और एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, तो इसको मुझे फिक्स करना पड़ेगा। और फिर मैंने इसको फिक्स कर दिया और फिर दोबारा से लग गया अपने AFK पे। और हाँ गाइस, वैसे तुम लोगों को मुझ पर यकीन नहीं होगा, बट जो मैंने लास्ट सेकंड वीडियो डाली थी, मतलब इस वाले हार्डकोर एपिसोड से पिछला वाला जो हार्डकोर एपिसोड था उससे भी 2 दिन पहले से मैं इस वाले फार्म पे AFK कर रहा था। और फाइनली पूरे 10 दिन के AFK के बाद at the day of April fool मेरे फार्म पे स्पॉन होता है baby zombie villager riding on a chicken. एक तो इसका नाम भी यार बहुत बड़ा है, और जितना भी मैंने एकदम पाथवे बनाया था उस पाथवे के थ्रू वो एकदम आराम से आ जाता है मेरे पास, और मैं रियलाइज भी नहीं करता हूँ। 2-3 घंटे तक तो मुझे पता भी नहीं पड़ता क्योंकि मैं AFK था इस फार्म पे और बाकी वीडियोस पे काम कर रहा था। बट फाइनली जब मैं रियलाइज करता हूँ तो मैं बहुत ज्यादा खुश हो जाता हूँ क्योंकि इस मॉब का मिलना नियर टू इम्पॉसिबल है minecraft में, और मुझे मिल गया तो मैं सही में बहुत ज्यादा खुश हूँ। बट अभी भी मेरे सामने एक प्रॉब्लम है, मैं इसको अपने बेस पे कैसे लेके आऊंगा, तो मुझे सबसे पहले इसको क्योर करना पड़ेगा। और हाँ, ये क्योर होकर विलेजर में कन्वर्ट हो जाएगा जो कि एक चिकन के ऊपर बैठा है, वो भी अल्टीमेटली रेयर है। तो चलो जल्दी से इसको क्योर कर देते हैं। तो गाइस फाइनली अपना जो ज़ॉम्बी विलेजर था वो क्योर हो गया और अभी नॉर्मल विलेजर बन गया। और अभी मैं इसको इस वाले नेदर पोर्टल से लेके जाऊँ। ये क्या हो रहा है भाई? हाँ, इस वाले नेदर पोर्टल से लेके जाऊंगा मैं उस चिकन को। नहीं यार, ये नेदर के थ्रू नहीं जा रहा है, तो अभी मुझे I think उड़ा के ले जाना पड़ेगा इस विलेजर को। चलो इसको भी ट्राई कर लेते हैं। तो गाइस अभी मैं इस बेबी ज़ॉम्बी विलेजर को लेके जा रहा हूँ और गलती से भी अगर ये मुझसे मर जाता है तो मेरी अल्टीमेटली 10 दिन की मेहनत चली जाएगी और फिर कोई पॉइंट नहीं रहता इस वीडियो को बनाने में, क्योंकि मैं दोबारा AFK नहीं रहने वाला इतने दिन। तो चलो ट्राई करते हैं। ओके गाइस, फाइनली मैं एकदम आराम से इसको लेके जा रहा हूँ और मैंने एक गलती कर दी कि अभी रात हो रही है और ज़ॉम्बी वगैरह भटक रहे होंगे तो ये मरे ना, तो एक काम करता हूँ, इसको बाकी विलेजर्स के बीच में छोड़ देता हूँ और फिर मैं देख लूंगा इसको कहाँ रखना है। और भाई साहब फाइनली मैं इसको सक्सेसफुली लेके आ चुका हूँ अपने बेस पर। तो चलो जब तक अपना म्यूजियम नहीं बनना इसको इस जगह पे बंद कर देता हूँ और अब टाइम है अपने अगले मॉब्स को कलेक्ट करने का, लेकिन उससे पहले मुझे चाहिए एक ट्राइडेंट। तो चलो जल्दी से ट्राइडेंट फार्म बना लेते हैं। ओके गाइस, तो अभी मैं बना रहा था ट्राइडेंट फार्म और गेस what, मुझे ये फार्म बनाते बनाते एक ट्राइडेंट मिल गया, क्योंकि काफी सारे यहाँ पे ड्राउंड स्पॉन हो रहे थे और वो मुझे काम नहीं करने दे रहे थे, तो इसलिए मैं उनको मार रहा था और मुझे एक ट्राइडेंट मिल गया। तो अभी ये फार्म बनाने की कोई जरूरत नहीं I think. <laughs> तो गाइस अभी तुम लोग सोच रहे होगे Game Beat तुझे ट्राइडेंट क्यों चाहिए, तो देखो मुझे ट्राइडेंट इसलिए चाहिए क्योंकि अभी मैं कैप्चर करने वाला हूँ मशरूम काउ को या मशरूम काउ को, जो भी वो होती है। तो देखो मशरूम काउ रेयर है बट हमारे वर्ल्ड में ऑलरेडी काफी सारे मशरूम काउ होंगे, तो इसलिए मैंने अपने ट्राइडेंट पे चैन लिंक लगा दी, जिससे जब भी थंडरस्टॉर्म आए मैं उस पर थंडरस्टॉर्म मारूं, जिससे वो रेड से येलो हो जाए। यस, ऐसा minecraft में हो जाता है। और ये जितने भी येलो मशरूम का हुआ है वो नेचुरली स्पॉन नहीं होती, तो या I think ये रेयर मॉब ही होगा। तो चलो जल्दी से ढूंढ लेते हैं एक मशरूम बायोम। ओके गाइस, तो यहाँ पे काफी ज्यादा देर तक सर्च करने के बाद मुझे मिल गया है एक मशरूम आइलैंड, जिस पर काफी सारे मशरूम काउस भी हैं, तो इनको मैं ले जा सकता हूँ अपने बेस पे। तो चलो गाइस अभी मैंने पकड़ लिया एक मशरूम काउ को और अब जस्ट इसको अपने बेस पे ले आना है, जो कि उतना डिफिकल्ट नहीं होने वाला है। तो चलो जल्दी से इसको लेके चलता हूँ अपने बेस पे। तो फाइनली गाइस मैं एकदम आराम से आ गया हूँ अपने बेस पर मशरूम काउ को लेके। अब जस्ट मैं क्या करूँगा, इसको एक जगह पे बंद कर दूंगा और वेट करूंगा लाइटनिंग होने का। तो जैसी लाइटनिंग होगी मैं अपना ट्राइडेंट इस पे थ्रो करूंगा, जिससे ये कन्वर्ट हो जाएगी येलो कलर में, जो कि एक रेयर मॉब है। तो गाइस अभी तक मैंने काफी सारे मॉब्स कलेक्ट कर लिए हैं और अब टाइम है उनके लिए एक म्यूजियम बनाने का। तो चलो जल्दी से म्यूजियम बनाने का भी काम स्टार्ट कर देता हूँ। और हाँ गाइस, जब तक मैं म्यूजियम बना रहा हूँ तुम लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, जस्ट एक सेकंड लगता है उसमें, because अभी बहुत ज्यादा अमेजिंग वीडियोस आने वाली है loyal smp की भी प्लस hardcore सीरीज की भी। और हाँ, अगर तुम लोगों को ये वीडियो भी अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को भी लाइक कर देना। तो चलो जल्दी से फिनिश करते हैं अपना म्यूजियम यो। ओके चलो फाइनली अभी तुम लोग समझ गए होंगे कैसा स्ट्रक्चर मैं बनाने वाला हूँ। इन डिब्बों में ही भरने वाला हूँ सारे मॉब्स को और अल्टीमेटली मैं इसके अंदर रखने वाला हूँ 8 raremobs, जिनमें से ऑलरेडी मैंने 3 पकड़ लिए हैं, तो भी मुझे पकड़ने बाकी के 5 और उनमें से पहला होने वाला है the worthless pillager. हाँ, तो अभी मैं पकड़ने वाला हूँ एक ऐसा प्लेजर जिसके पास क्रॉसबो नहीं होगा और ना तो वो मुझे मार सकता है और ना अपने दोस्तों को शक्ल दिखा सकता है। तो चलो अभी मैं जल्दी से चलता हूँ अपने पिलेजर फार्म पे। ओके गाइस, तो मैं अपने पिलेजर फार्म पे थोड़ी देर से AFK था और यहाँ पे काफी सारे पिलेजर्स आ गए हैं। तो मैंने सोचा नॉर्मल पिलेजर क्यों पकड़ूं जब मैं पिलेजर कैप्टन को पकड़ सकता हूँ। तो मैं पिलेजर कैप्टन का जो क्रॉसबो है उसको ब्रेक करवाने वाला हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पे जितने भी पिलेजर हैं उन सबको मारना पड़ेगा। और अब इसको बुलाता हूँ। अगर ये बोट में बैठ जाता तो मेरा सारा काम सिंपल हो जाएगा। और वेट, ये किधर गया? I think ये नीचे गिर गया। ओ भाई, अभी दूसरे के लिए भी वेट करना पड़ेगा मुझे। चलो जल्दी से वेट कर लेता हूँ दूसरे के लिए। तो बस अभी मैंने एक पिलेजर कैप्टन को पकड़ के बंद कर दिया था और मैं अपने बेस से ले आया था एक डायमंड कार में जिसमें थॉर्न्स 3 की इंचेंटमेंट ना लगी हो। और अभी मैंने एक छोटा सा सेट बना दिया जिससे मैं इसको ईजिली नेदर में ले जाऊँ और इसका जो क्रॉसबो है उसको तोड़वा सकूँ और फिर इसको ले जाऊँ अपने बेस पे। बस इतना ही काम करना मुझे। चलो जल्दी से इसको लेके चलता हूँ। और गाइस अभी मेरा कुछ काम नहीं है, मुझे जस्ट यहाँ पर थोड़ी देर के लिए AFK रहना है। और कुछ टाइम के बाद लाइक 15 से 20 मिनट के बाद इसका क्रॉसबो टूट जाएगा और ये बन जाएगा वर्थलेस प्लेजर, मतलब कुछ नहीं कर पाएगा ये। और ये बिल्कुल हॉस्टाइल भी नहीं रहेगा, मतलब मुझ पर अटैक भी नहीं कर पाएगा किसी चीज़ से। ओके गाइस, तो फाइनली ये जो प्लेजर है ये एकदम पीसफुल वाली स्टेट में आ गया और अभी मुझे कुछ नहीं करने वाला। तो इसको चलो जल्दी से एक जगह पे बंद कर देता हूँ। तो बस फाइनली मैंने प्लेजर को बंद कर दिया और अब टाइम है अपने म्यूजियम को डिजाइन करने का। तो ये देखो यहाँ पे जितने भी चैम्बर्स हैं उनमें मैं भरने वाला हूँ सारे मॉब्स। जैसे इस वाले चैम्बर में मैं पिलेजर को और विलेजर को दोनों को इसी में भरूंगा because वो ज़्यादा बड़े मॉब्स है नहीं। फिर इस वाले में पांडा को भरूंगा, यहाँ पे कुछ और लाइक मैं इसमें कुछ भी भर सकता हूँ, मतलब भाई चलो जल्दी से सबको भर देते हैं। तो सबसे पहले मैं डिजाइन करने वाला हूँ विलेजर और पिलेजर वाले रूम को। तो विलेजर वाली साइड पे मैं लगाऊंगा जमीन पे ग्रास और वॉल्स के लिए सबसे पहले मैं लगाऊंगा थोड़ी सी डर्ट और उसके ऊपर थोड़ा सा कंक्रीट पाउडर और मैं फिर उसको बना दूंगा नॉर्मल कंक्रीट। और हाँ गाइज, मैं पक्का किसी कंट्री के लिए अलग झंडा नहीं बना रहा हूँ, सीरियसली। और जो इसकी सीलिंग होगी वो पूरी ब्लू कंक्रीट से मैं कवर कर दूंगा, प्लस बीच में एक व्हाइट स्क्वायर होगा। और अगर तुम लोग अभी तक नहीं समझे हो कि ये मैं क्या कर रहा हूँ इस विलेजर वाली साइड में, तो यस मैं कुछ ऐसा इकोसिस्टम बना रहा हूँ जिसमें विलेजर पूरा कंफ्यूज हो जाए कि मैं नॉर्मल वर्ल्ड में हूँ या फिर किसी रूम में बंद हूँ। और अब टाइम है प्लेजर वाली साइड को डिजाइन करने का। तो देखो प्लेजर वाली साइड को डिजाइन करने में ज्यादा कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ बस डार्क ओक के प्लैंक्स लगा दो और बस इतना ही करना है। और हाँ, क्योंकि अपने प्लेजर के पास एक क्रॉसबो नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे एक आइटम फ्रेम के अंदर एक क्रॉसबो रखने वाला हूँ और एक यहाँ पे लगाने वाला हूँ ओपनस बैनर। अब कम से कम जो प्लेजर है वो अच्छा तो फील करेगा या फिर अब भी अच्छा फील करेगा। भाई जो प्लेजर है वो पूरा फ्रस्ट्रेटेड हो जाएगा, हर तरफ क्रॉसबोज ही क्रॉसबोज है बट वो यूज नहीं कर सकता। भाई प्लेजर की बैंड बजने वाली है यहाँ पे पक्का। और अब टाइम है विलेजर्स को और प्लेजर को लाने का। चलो जल्दी से उनको लेके आते हैं क्योंकि मुझे थोड़ी सी सैंड और चाहिए थी और I think इधर ही कहीं मैंने सैंड भी रखी थी। एक सेकंड, ओ भाई फाइनली अपने वर्ल्ड में थंडरस्टॉर्म हो रहा है। रुको रुको रुको, मेरा ट्राइडेंट किधर है भाई? अभी मुझे बहुत ज्यादा जरूरत थी इस थंडरस्टॉर्म की। तो देखो मुझे अभी काफी सारी चीजें करनी है। सबसे पहले इस क्रीपर पे मारता हूँ ट्राइडेंट और अभी ये चार्ज हो गया। तो अभी मुझे थोड़े से हेड्स चाहिए थे ज़ॉम्बी वगैरह के।
इनसे नहीं मिले, लेकिन एक और बार ट्राई करता हूँ। ओके क्रीपर आ रहा है, इसको जस्ट इग्नाइट करना है। ओके मैंने इग्नाइट कर दिया, जल्दी मर मर मर। यस मिले किधर? ओ यस फाइनली मुझे एक ज़ॉम्बी का हेड मिल गया। तो गाइस अभी मेरे पास बहुत कम टाइम है, तो मुझे जितने भी काम करने हैं वो मुझे बहुत जल्दी करने होंगे। ओके ये गई अपनी मशरूम का, और इसके ऊपर भी मुझे एक लाइटनिंग स्ट्राइक करानी थी, और इसके ऊपर फेंकता हूँ ट्राइडेंट, और यस अब ये नॉर्मल रेड कलर की काउ नहीं रही, ये ब्राउन कलर की हो गई है और ये बहुत ज़्यादा रेयर है। बट अभी भी मुझ पर थोड़ा सा टाइम है क्योंकि थंडरस्टॉर्म अभी ओवर नहीं हुआ है। तो देखो मुझे कुछ एडवांसमेंट भी करनी थी, तो उनको भी जल्दी से पूरी कर लेता हूँ। तो गाइस अभी मैं दूसरे विलेज में आ गया हूँ और यहाँ पे थोड़े से विलेजर्स हैं, तो मैं इनको लाइटनिंग से स्ट्राइक करवाऊंगा। इसको मारता हूँ। अब इस पर जैसे ही मैं ट्राइडेंट से अटैक करूँगा मुझे एडवांसमेंट नहीं मिली। ओके यहाँ पे काफ़ी सारे और भी विलेजर्स होंगे, तो उनको लाइटनिंग से स्ट्राइक करवाऊंगा। चलो मैंने इसके ऊपर से पूरी छत हटा दी। अब इस पर जस्ट मुझे ट्राइडेंट मारना है और I think yes finally मुझे एडवांसमेंट मिल गई। गाइस मैंने लाइटनिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा वेट किया था, बट अभी जितने भी मेरे काम थे वो सारे मैंने कर लिए हैं और अब टाइम है दोबारा से अपने काम पर लगने का। तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ ग्लास पेन, जिससे हम इजीली सारे मॉब्स को देख सकें। और देखो भाई कितना क्यूट सा रूम बनाया मैंने उन सब के लिए, और अब टाइम है उनको लेके आने का। ओके चिकन इसके अंदर जाएगी। यस फाइनली चिकन को नीचे पहुंचा दे, बट वो लटकी रह गई। रुको मैं इसको सही कर देता हूँ। इससे जस्ट ये लीड हटानी है। यस इसको हटा दिया। अब ये फाइनली बंद हो गई और अब मैं जा सकता हूँ यहाँ से। बस ऊपर से और बंद कर देता हूँ। ओके गाइस तो चलो अभी मैं यहाँ से निकल लेता हूँ और वो बहाना। एक सेकंड, ओ भाई इस विलेजर को डैमेज कैसे पहुंच रहा है? I think ये लीव्स मुझे हटानी पड़ेंगी और ऐसा ट्री को छोड़ना पड़ेगा। और भाई ट्री, भाई लुक एट this tree, कितना फनी लग रहा है। जस्ट एक स्ट्रेट लाइन में सारी लीव्स हैं। रुको मैं एक और चीज ट्राई कर सकता हूँ। तो गाइस अभी जो चिकन थी मैंने उसको हर तरफ से घेर दिया है, जिससे वो उछले ना और हमारे विलेजर को डैमेज ना पहुंचे, वरना भाई अपना विलेजर मर भी सकता है। लेकिन अब जो अपना विलेजर है वो एकदम सेफ है और अब टाइम है प्लेजर को लाने का। तो गाइस अभी मैं थोड़े से ब्लॉक्स लगा रहा हूँ अपने म्यूजियम से लेके उस नेदर पोर्टल तक, जहाँ से मैं प्लेजर को और ब्राउन पांडा को लेके आने वाला हूँ, जिससे एकदम ईजी हो जाए उनको लाना। ओके गाइस फाइनली मैं ओवरवर्ल्ड में लेके आ चुका हूँ प्लेजर कैप्टन को और अब जस्ट मुझे स्ट्रेट लाइन में बोट को चलाना है और फाइनली हम आ जाएंगे अपने म्यूजियम में। तो गाइस फाइनली मैं पिलेजर को अंदर लेके आ गया हूँ और अभी देखो जस्ट वो क्रॉस बोज की तरफ ही देख रहा है। और मैंने ये जो रूम बनाया वो बहुत ज्यादा एपिक बनाया है। देखो विलेजर को पता ही नहीं चल रहा कि वो बाहर सराउंडिंग्स में या फिर किसी रूम में बंद है, और पिलेजर को भी I think cross बो का दुख नहीं हो रहा होगा के पास इतने सारे क्रॉस बो है इस बार, इसलिए। तो गाइस अभी मैं आ गया हूँ जंगल बायोम में, क्योंकि मुझे थोड़ा सा सामान चाहिए अपने पांडा के रूम को डेकोरेट करने के लिए। तो जल्दी से यहाँ से थोड़ी सी वाइन्स, लीव्स, बैम्बूज और वुड लेके चलता हूँ। ओके तो अभी स्टार्ट करते हैं डेकोरेट करना। तो जो उसकी फ्लोर होगी वो तो नॉर्मल ग्रास से बनाने वाला हूँ मैं, और कुछ कुछ जगह पे मैं रैंडमली लगा देता हूँ बैम्बूज, जिससे पांडा को अपनी घर वाली फील आए। और उसके ऊपर थोड़ी सी स्ट्रिंग्स लगा रहा हूँ जिससे बैम्बूज ज्यादा ग्रो ना करें। और मैंने यहाँ पे बना दिया था एक छोटा सा जंगल ट्री जो कि बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा था देखने में। प्लस उस पर थोड़ी सी कोको बीन्स लगा दी थी और पास में एक छोटा सा और ट्री बना दिया था और जितनी भी वॉल्स थी उसको जंगल वुड से कवर कर दिया था। और बात रही सीलिंग की, तो मैंने सीलिंग को पूरा रिप्लेस कर दिया था जंगल लीफ से। तो गाइस फाइनली मैंने पांडा के लिए पूरा रूम कंप्लीट तो कर दिया, बट मुझे यहाँ पे एक कमी लग रही है। इसकी जो सीलिंग है उसके पीछे मैं क्लियरली देख सकता हूँ कोई स्टोन लगा हुआ है लीव्स के पीछे। तो अभी मैं क्या सोच रहा हूँ, जितना भी स्टोन वगैरह है इन लीव्स के पास उसको पूरा रिप्लेस कर दूं लाइम कॉन्क्रीट से। तो फिर जितनी भी लीव्स थी उसके ऊपर और साइड साइड में मैंने लगा दिया था लाइम कॉन्क्रीट, जिससे एकदम मस्त लगने वाला था। ओके गाइस, तो मैंने पूरी जगह पे लाइम कॉन्क्रीट लगा दिया और अब भी चेक करते हैं। ओके, ज्यादा फर्क तो नहीं लग रहा है, बट जो स्टोन दिखाई दे रहा था अभी वो स्टोन नहीं दिखाई दे रहा और अभी काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है पहले से। और फाइनली जो अपना पांडा का रूम है वो कंप्लीट हो चुका है और अब टाइम है पांडा को लाने का। तो चलो जल्दी से लेके आते हैं। अब पांडा को ले जाता हूँ अंदर और अब इसको बोर्ड से हटाता हूँ और फाइनली पांडा को भी हमने बंद कर दिया एक जगह पे। अब वो आराम से चैन की जिंदगी जी सकता है। भाई सही में पांडा कितना सही लग रहा है अपने रूम में, और वैसे ही पिलेजर और विलेजर भी एकदम मस्त लग रहे हैं अपने अपने रूम में। और अब टाइम है नेक्स्ट मॉब के लिए रूम बनाने का, और अपना जो नेक्स्ट मॉब है वो है मशरूम का, जो हमने ऑलरेडी कैप्चर कर रखी है। तो चलो जल्दी से उसके रूम के लिए भी सामान कलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मशरूम के प्लांट बनाने के लिए मेरे पास ऑलरेडी सामान है, जस्ट मेरे पास माइसीलियम के ब्लॉक्स नहीं है, जिससे मैं ग्राउंड को कवर करने की सोच रहा था। तो I think अभी माइसीलियम ब्लॉक मुझे लेके आने पड़ेंगे मशरूम बायोम से। ओके गाइस, तो फाइनली अभी मैं आ गया हूँ मशरूम बायोम में और जल्दी से यहाँ से सारे माइसीलियम के ब्लॉक्स कलेक्ट कर लेता हूँ और उनको लेके चलता हूँ अपने बेस पर, जिससे मैं स्टार्ट कर सकूँ मशरूम काउ के लिए रूम डिजाइन करना। ओके, तो जैसा प्लान था सबसे पहले जमीन पर लगाने सारे माइसीलियम के ब्लॉक्स और यहाँ पे बना देता हूँ एक मशरूम ट्री और एक छोटा सा मशरूम ट्री और बना देता हूँ और थोड़ी सी एडिशनल डिटेल्स दे देता हूँ। और जो इसकी वॉल्स हैं उसको कवर करने वाला हूँ मैं व्हाइट मशरूम ब्लॉक से। और फाइनली जो इसकी छत है उस पर मैं लगाने वाला हूँ रेड मशरूम ब्लॉक्स। फाइनली इतना ही डेकोरेट करना था मुझे मशरूम काउ के लिए रूम, और अब टाइम है उसको लेके आने का। ओके गाइस, तो अभी फाइनली मुझे एकदम सेफ तरीके से मशरूम काउ को म्यूजियम तक लेके जाना है, जिससे ये मरे ना। ओके चलो म्यूजियम के अंदर तो आगे, अब जस्ट मुझे इसको अंदर छोड़ना है और फिर बंद करके बाहर निकल के आना है। अब इससे जस्ट लीड हटा देता हूँ और इसको बंद कर देता हूँ। और अभी मैंने टोटल कैप्चर कर लिए 4 मॉब्स। ओके गाइस, तो अभी जो अगले मैं 4 मॉब्स कैप्चर करने वाला हूँ उनमें से सबसे पहला मॉब होगा ब्लू एक्सलॉट, जो बहुत ज्यादा रेयर है। लिटरली नॉर्मल एक्सलॉट भी देखने को उतने नहीं मिलते हैं और मैं कैप्चर करने वाला हूँ ब्लू एक्सलॉट को, जो स्पॉन नहीं हो सकता, जस्ट हम उसको ऑब्टेन कर सकते हैं बाय ब्रीडिंग। और नॉर्मल एक्सलॉट को ब्रीडिंग कराने के बाद जो उसको मिलने के चांसेस हैं वो है ओनली 0.083%, मतलब पूरे 0.1% चांसेस भी नहीं है उसको ऑब्टेन करने के। यानी अगर मैं 1000 बार एक्सलॉट्स की ब्रीडिंग कराता हूँ तो भी पक्का नहीं है कि मुझे एक ब्लू एक्सलॉट मिलता है कि नहीं, बट इसके लिए हम ट्राई तो कर ही सकते हैं। तो चलो जल्दी से सबसे पहले नॉर्मल एक्सलॉट को ढूंढ लेता हूँ। ओके फाइनली यहाँ पे मुझे मिल गया एक एक्सलॉट, और एक एक्सलॉट मेरे पास ऑलरेडी रखा हुआ है घर पे, तो इनकी अभी मुझे जस्ट ब्रीडिंग करानी है। और इनकी ब्रीडिंग कराने के लिए मुझे चाहिए ट्रॉपिकल फिश जो मिलती है वॉर्म ओशन पे। तो चलो जल्दी से थोड़ी सी ट्रॉपिकल फिश कलेक्ट करके आता हूँ और अभी बना लेता हूँ छोटी सी जगह जहाँ पे मैं सारे एक्सलॉट की ब्रीडिंग कराने वाला हूँ। ओके गाइस, तो ये ब्रीडिंग नंबर 1, और क्या मुझे इससे मिलता है ब्लू एक्सलॉट। तो देखो मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, ये जो व्हाइट एक्सलॉट है ये ब्लू एक्सलॉट से काफी ज्यादा सिमिलर लगता है। तो जब मुझ पर 2-3 व्हाइट एक्सलॉट हो जाएंगे तो मैं ये येलो वाले एक्सलॉट को मार दूंगा और I think ज्यादा चांसेस होंगे व्हाइट एक्सलॉट से ब्लू एक्सलॉट के मिलने की। तो चलो जल्दी से थोड़ी सी ब्रीडिंग करा लेता हूँ इन एक्सलॉट्स की। ओके गाइस, तो अभी मैं ब्रीडिंग कराता इन एक्सलॉट्स की और अभी मेरी सारी ट्रॉपिकल फिश खत्म हो गई। तो मैं क्या सोच रहा हूँ, मैं बना लेता हूँ एक ट्रॉपिकल फिश फार्म और वहाँ पे इन एक्सलॉट्स की ब्रीडिंग करा लेता हूँ, जिससे मेरे लिए बहुत ज्यादा सिंपल हो जाएगा एक ब्लू एक्सलॉट को अचीव करना। तो चलो जल्दी से बना लेते हैं एक फिश फार्म।
ओके गाइस, तो अभी तुम लोग देख सकते हो कि मैंने एक ट्रॉपिकल फिश फार्म बना लिया है, जहाँ के राइट साइड में काफ़ी सारी फिशेस आ रही हैं और जो लेफ्ट साइड है वहाँ पे मैंने सारी एक्सेलॉट्स को रख दिया है, जहाँ पे मैं उनकी ब्रीडिंग कराने वाला हूँ। तो देखो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इन फिशेस के पास जाऊँगा और इनको बकेट में भर लूँगा और फिर दूसरी साइड जाके उन्हीं फिशेस को खिला दूंगा एक्सेलॉट्स को, और फिर ऐसी मैं ब्रीडिंग कराता रहूँगा। तो चलो देखते हैं मुझे कब तक मिलता है एक ब्लू एक्सेलॉट। तो गाइस मैं थोड़ी सी एक्सेलॉट्स की ब्रीडिंग करा रहा था और रिसर्च भी कर रहा था कि कैसे हमें मिले ब्लू एक्सेलॉट, और तभी मुझे पता चला कि जितने ज़्यादा अलग अलग कलर की एक्सेलॉट्स होती हैं उतनी ज़्यादा चांसेस बढ़ जाती हैं ब्लू एक्सेलॉट के मिलने की। तो I know मैंने स्टार्टिंग में गलती कर दी भाई पीले एक्सेलॉट को मार के, बट मैं अभी यहाँ पे हर कलर की एक्सेलॉट को पकड़ के ले आया हूँ और उनकी काफ़ी सारी ब्रीडिंग भी करा दी है, जिससे उनके नंबर्स भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो अभी थोड़े से ज़्यादा चांसेस हो गए हैं कि मुझे मिल जाए एक ब्लू एक्सेलॉट। तो चलो दोबारा से लग जाता हूँ ब्रीडिंग में। Wait, no way guys, finally मुझे इतने सारे एक्सेलॉट के बीच में एक ब्लू एक्सेलॉट दिख रही है और यस ये ब्लू एक्सेलॉट ही है भाई। लिटरली मुझे 3 से भी ज्यादा घंटे हो गए थे और मुझे तो यकीन भी नहीं था, इसलिए मैं बहुत जल्दी जल्दी में देख रहा था कि ब्लू एक्सेलॉट आया या नहीं आया। बट गाइस फाइनली हमने अचीव कर लिया ब्लू एक्सेलॉट, जो कि बहुत ज्यादा रेयर है। बट फाइनली इसको अपने पास रख लेता हूँ और मैं चलता हूँ अपने बेस पे। तो चलो अब जल्दी से डिजाइन करने लग जाते हैं एक्सेलॉट का घर। तो देखो जो इसकी फ्लोर होगी उसको मैं पूरा मॉस ब्लॉक से कवर करने वाला हूँ, क्योंकि एक्सेलॉट लश केव बायोम्स में ज्यादा मिलती है और मैं जो इस रूम को पूरा लुक है वो लश केव्स बायोम जैसे बनाने वाला हूँ। तो तुम लोग समझ गए होगे जो फ्लोर है उस पर मॉस ब्लॉक और क्ले के ब्लॉक होंगे, और जो इसकी वॉल्स हैं वहाँ पे भी मैं सारे मॉस ब्लॉक्स लगाने वाला हूँ, और जो इसकी सीलिंग है वहाँ पे भी मैं मॉस ब्लॉक्स लगाने वाला हूँ। प्लस छोटे छोटे मैं पानी के सोर्सेज लगा रहा हूँ और उनके ऊपर ये जो लीव्स होती हैं वो लगा रहा हूँ, और जो सीलिंग है उन पर काफी सारी ग्लोइंग बेरीज लगा रहा हूँ जिससे लश केव्स वाली फील आए। और ये जो पिंक कलर के फ्लावर्स होते हैं ये तो बहुत ज्यादा मैंडेटरी है, क्योंकि ये एकदम फील ले आते हैं लश केव्स वाले। और फाइनली अपने एक्सेलॉट के लिए एक छोटा सा पॉन्ड, और या फाइनली मैंने पूरा डिजाइन कर दिया अपने एक्सेलॉट के लिए ये रूम। और देखो गाइस कितना ज्यादा सही भी लग रहा है। And now it's time to capture our sixth mob, और वो मॉब ऑलरेडी वैसे मैंने कैप्चर कर रखा है, तो चलो जल्दी से उसका पहले रूम डिजाइन कर लेते हैं। तो इसका रूम जो है वो बहुत ज्यादा सिंपल है, इसमें मैं बस कॉबल स्टोन और मॉसी कॉबल स्टोन और ब्रिक्स और मॉसी ब्रिक्स यूज करने वाला हूँ। तो I think तुम लोग समझ गए होगे अभी तक मैं किसको लाने वाला हूँ, बट अगर तुम लोग अभी तक नहीं समझे तो मैं इसमें लाने वाला हूँ हेलोवीन ज़ॉम्बी को। यस, मैंने 2 हेलोवीन ज़ॉम्बी ऑलरेडी कैप्चर कर रखे थे, I think मैंने किसी वीडियो में दिखाया भी है। तो चलो जल्दी से उनको लेके आता हूँ। ओके गाइस, तो फाइनली मैं उस जगह पे आ गया हूँ जहाँ पे मैंने उस हेलोवीन ज़ॉम्बी को रखा था, और I think यहीं कहीं होना चाहिए। मैंने कुछ कॉबलस्टोन्स भी लगाए। ओके ये गए, इसके सिर पर पंपकिन है और I think ये भी काफी ज्यादा रेयर है। तो चलो जल्दी से इसको लेके चलता हूँ उस रूम के अंदर। चला जा, अब क्या कर, ओके जा नहीं रही है तो इसके पीछे जाके धक्का देता हूँ और यस फाइनली ये चला गया। और अभी मैंने इस ज़ॉम्बी को भी बंद कर दिया और अभी मैं तुम लोगों को पूरा रूम भी दिखाता हूँ कैसा लग रहा है इसके साथ। तो गाइस ये गया अपना हेलोवीन ज़ॉम्बी का रूम और वो भी उसके अंदर ही है, बट ये थोड़ा खाली खाली सा लग रहा है। मेरे पास एक आइडिया है इसको फिल करने का। तो गाइस जो इसका रूम है उसके अंदर मैंने थोड़े से skeleton heads plus zombie heads जो मैंने अभी कलेक्ट किए थे वो लगा दिए, और उसके बाद थोड़ा सा लुक इंप्रूव हो गया। और I think इतना इनफ है भाई, ये कुछ ज़्यादा डिजर्व भी नहीं करता। एंड अभी टाइम है अपने 7th mob को कैप्चर करने का। तो चलो सबसे पहले उसको मैं बना देता हूँ रूम, क्योंकि ये मॉब बहुत ज़्यादा स्पेशल है। तो गाइस रूम की डिज़ाइन से तुम लोग पहचान गए होगे कि मैं कौन से मॉब को कैप्चर करने वाला हूँ, बट अभी तक तुम लोग अगर नहीं समझे तो मैं इसके अंदर बंद करने वाला हूँ पिंक शीप को। तो चलो जल्दी से इसके अंदर डाल देता हूँ पिंक शीप। तो क्या तुम लोग सोच रहे हो भाई ये पिंक शीप नहीं, ये तो वाइट शीप है। तो गाइस अभी मैं इसको इतना घूमने वाला हूँ, इतना घूमने वाला हूँ कि ये खुद से ही पिंक शीप बन जाएगी। तो चलो घूमना स्टार्ट करते हैं। यस गाइस फाइनली पूरे 1 घंटे स्टेयर करने के बाद ये फाइनली कन्वर्ट हो गई है पिंक शीप में। अच्छा चलो मैं अलग से इसको पकड़ के लाया मानता हूँ। अच्छा चलो भाई मैंने इसको पिंक डाई में कवर कर दिया है, तो अभी मुझे ढूंढनी पड़ेगी असली वाली पिंक शीप। तो इसको मार देता हूँ और अब ढूंढने चलता हूँ पिंक शीप। तो गाइस इसके बाद मैं चला गया था पिंक शीप को ढूंढने और मैंने अलग अलग जगह पिंक शीप ढूंढी। ओ गाइस ये क्या है? ओ ये तो पिग है। यस गाइस तो मैंने अभी जो पिग्स की स्किन है वो पूरी बदल दी है, वो मैंने क्रीपर की तरह बना दी है, क्योंकि जो पिग शीप और पिग्स हैं वो लगभग सिमिलर जैसे दिखते हैं, इसलिए जो मैंने पिग्स की स्किन है वो चेंज कर दी है। और अभी दोबारा से ढूंढने लग जाता हूँ पिंक शीप को। तो गाइस फिर क्या था, फिर मैं ढूंढने लगा था पिंक शीप को और लिटरली मैं बहुत ज़्यादा ट्रेवल कर चुका था। और ये मेरा मैप देखो भाई, मैंने कितना ज़्यादा ट्रेवल किया जस्ट पिंक शीप ढूंढने के लिए, और फाइनली पूरे 3 घंटे बाद ये हुआ। गाइस वेट, ये एक सेकंड, यस गाइस फाइनली मुझे मिल गई है पिंक शीप। और भाई मुझे सही में बिल्कुल यकीन नहीं हो रहा है, मुझे पिंक शीप मिल गई। भाई साहब मुझे बहुत ज़्यादा वेट कराया पिंक शीप ने। अभी इसको जल्दी से लीड बांध देता हूँ। ओके यहाँ पे एक रुइंड नेदर पोर्टल भी है, तो देखता हूँ इसकी चेस्ट में क्या रखा है। और ओ भाई इसकी चेस्ट में रखा है एक एन्चेंटेड गोल्डन एप्पल। भाई पिंक शीप मिलने के बाद इस वर्ल्ड में मेरा पूरा लक ही बदल गया। तो चलो जल्दी से यहाँ से ऑब्सीडियन ले लेता हूँ और फिर चलता हूँ अपने बेस पर। तो गाइस फाइनली देखो पिंक शीप को लेके आ चुका हूँ मैं अपने म्यूजियम में और अभी इसको बंद कर देता हूँ। और फाइनली मैंने 7 मॉब्स कलेक्ट कर लिया और अब टाइम है सबसे ज्यादा डेंजरस मॉब का, जो कि होने वाला है वार्डन। लेकिन उससे पहले मैं डेकोरेट कर देता हूँ वार्डन का रूम। तो देखो मैं इसमें क्या लगाने वाला हूँ, मैं इसमें एक तो डीप स्लेट की जो ब्रिक्स होते हैं वो यूज करने वाला हूँ, और जो स्कल्क वाले बॉक्स होते हैं उनको भी यूज करने वाला हूँ। प्लस ये वेन्स जो होती हैं वो भी काफी ज्यादा मस्त लगती हैं और एक अलग ही फील देती हैं, तो इनको भी मैं हर जगह पे लगा देता हूँ। और हाँ मेरे पास सेंसर्स नहीं है तो मुझे लेके आने पड़ेंगे, तो चलो जल्दी से लेके आता हूँ। ओके गाइस फाइनली देखो वार्डन का पूरा रूम कितना एपिक लग रहा है और अब जस्ट लेके आना है वार्डन को। तो चलो जल्दी से उसको लेके आता हूँ। ओके भाई मैं इसको लेके जा रहा हूँ और इतनी बड़ी प्रॉब्लम हो नहीं रही है अभी मुझे, I think आसानी से चला जाएगा। ओके आजा आजा आजा। ओ भाई जाने वाला है। यस फाइनली गाइस मैंने वार्डन को भी बंद कर दिया और मैंने पूरे 8 के 8 रेयर मॉब को पकड़ लिया जो बहुत ज़्यादा ही रेयर थे। और फाइनली मैंने इस चैलेंज को कंप्लीट कर लिया। और हाँ गाइस ऐसे मैंने एक वीडियो में अपने एनिमी का अकाउंट हैक किया था loyal smp के अंदर, और तुम लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो जल्दी से जाके देख लो, स्क्रीन पर आ रही होगी। और अब मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।